अमरीसर में एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आये जहां गुवर्मेंट गर्ल सीनियर स्कैंडरी स्कूल माल रोड में दस्वी क्लास में पढ़ने वाली एक शात्रा तीन दिन तक स्कूल में ही रहती है और जिस बाद से पूरा परिवार भी बे खबर था परिवार की तरफ से पुलिस को कंप्लेन लिखी है लेकिन कुछ पता नहीं जला तीन दिन के बाद अचानक कोई फोन आता है कि आपकी बेटी मिल गई है और स्कूल में ही है लेकिन उसकी हल्त बहुत ही नाजुक है परिवार का अरोप है कि स्कूल वालों के तरफ से हमारी बेटी को अगवा कर रखा गया है और स्कूल के ओपर सक्से सक्त कारवाई की जाए क्यों आजी दो डिनार इंदसे सुरू दो फस्ट पर स्कूल गई सी ते अचानकी मेरे स्कूले तो पहरे से पीड़ों डैप पे आही फिर में से दर्टी गोली खा दी अस तो बाद में टैरिस्टे चलीगी सी कि भी मेने क्लास फच बहुत ज्यादा घर्मी लग लगी सी फि में किते हैं किते नी एचाज भी लगी है तोड़े बिन ने कुछ होश हैगा और उस तो बाद में कुछ होशी नहीं रया थेडिक्राच पर दें जी हुन में टैंथ क्लास ट्याइए अचानकी बें ने कुछ होश नहीं रया मैं जद भी अख़्ा खोला मेरी अक्का साबने मेरे पेरेंट्स में लब दे रहे किसी ने रहे बता फिर कल सवेरे सकते में में नू गॉड़न मैं ते स्कूल दे हो और बाकी सर थोड़े दो चार बच्चे वोच्चिल दे वी सिगे औनाने में नू पानी प्याया ते मेनू होश ती विच लहके आँड़ी बहुत कोशिश किती पर बैता वी बेहोश सिगी होना फिर जो ने आया जांग हो छोड़े पेरेंट में नाल सिगी में ममा ते वाड़ मैं ओकि मेरे नाल सिगी कि अजिए नाम आपके पूर्णम सर क्या हुआ अपकी बेटी सर शुटी के डायम में घर नहीं आई थी घर नहीं पहुंची थी इस्ते ओके अधि मैंने मैं से बोला था इंचार मैं से किया अज मेरी पची घर नहीं आई है वो बोले कि आप जरा रिश्तेदार हो पता करो कि अजया थोड़ी देर में कोई नहीं हमने वेट किया था कि इतनी करास में पढ़ती और क्यों से शुटी सर अभी वो दसमी में आई थी दौमी पास करके दसमी में आई है तो फिर किया से पता चला क्या हुआ था इसके बाद में हमने तलासी करी थी तीन पचार चक्र स्कूल के काटे थे स्वामबार के दिन इसके बाद में स्वामबार बंगल बार कुडी हमारी घर नहीं आई थी बुदवार नो कुडी नो सुबा फौन आया था स्कूल से ही कि आपकी बेट्ची मिल गई है तो हम जब सारा पूरे परिवार्स के साथ गए थे तो कुडी की हालत ऐस पारी थी रोड़े पथर भी मारे थे किसी ने उसकी नहीं सुनी तीन दिन तक मेरी बच्ची उस स्कूल में तड़कती रही लेकिन कि सी नहीं सुना इसकूल वालों पर सक के मुझे क्यों किस पीए खुनकि मेनी बेटी बॉकसर पेलेयर थी इसकूल वाले आप आप आसन जो तरएंगे इसका इक या तो च्वु वजाम आती है बजक की पता सद्जी इस बरे में पुलिस में स्ट्रेशी अबने हा जी पुलिस बारों को भी मैंने कि तरह किया था कि मेरी बच्ची घर नी बहुची थी इस तरह अगर से गल हुई थी अड़े नाल तो उसकी लगता हुए उसके साथ कोई बारदात हुई है मेरा नाम रोहित कोखर है मैं सेक्टरी यहां बहुचन समाज पार्टी पंजाब दा की मतला यह तरह कि मैंनों फोन आया से गुरू घ्यानात वाल में की तरम समाज दे जड़े बाबन शत्रनात शेर गेल जी यह उनना ते पीए लड़ी जीदा भी इस तरह इस तरह एक कटना ह वापस नहीं आई और उस्तों बाद अपनी जड़ी रपट दर्ज कराई लारंस ओड चौंकी चे और पुलिस भी जड़ी आसी इनना कॉपरेट नहीं कर रही सी और फेर उस्तों बाद तेन त्रीक नूँ नूँ अथो फोन आया कि ता डीबेटी जड़ी है ओ स्कूल चो ल चले आंदा और हो उस्पिटल ले जान तो बाद जड़ा मांग कार देरे बीबच्ची दा जड़ा मैडिकल होना चाहिए था कि सानु पता लगे कि ओधना कोई हो जी कटना ना हो यूज इसा डीबच्ची नाल कि जितना है सारी जिंदगी जड़े आसान उस्तों मेंदगी सामना करना पर वे तो यसी भी ती यहां पहना वाले हैं पर फिर भी जड़ा सी का पुलिस परशाशन है उन्हें इना दा कोई भी मैडिकल नी कराया फिर मैं तकरीब ने सवा बारा वज़े मैं होस्पिटल चाहिए और मैं पॉने एक वज़े जड़ा सीपी साब नो फोन की देखो इना दी जड़ी फैमली तो जड़े असी गालबात होई है तुसी भी सारा सुने आवा भी साफ तो आरते लागरे आवा शाकते ना नू किसे ते निया पर जो कटना होई है स्कूल ची कुड़ी बच्ची बांदे या एदा मदला स्कूल ची दोशी है स्कूल दे दूसरी तरफ स्कूल की प्रिंसिपल परमजित कोल का कहना है कि जैसे ही मुझे स्कूल के चौंकी दर का फोन आया स्कूल के दस्या गया कि बच्चा ग्राउंड दे विच है मैं इमिजेटल स्कूल पांची बच्चे दे पेरेंट्स नों बलाया गया उससे वेले बच्चे नों गुर्दानक हॉस्पिटल एडमिट कर वा देता गया सर एदे बारे पुलिस इंवेस्टिकेशन कार रही है मेरी सूचना दे विच ए गल किसे ने भी नहीं लियांदी क्योंकि पहली तरीक नों मेरी डीसी ओफिस वीडियो कांफ्रेंसिंग ते मीटिंग सी सेक्टरी सर्णल में डियो सर्दिनल उत्ते मजूद सी मेरे तो नेक्स स्वेरे ही पता लगया और जदो मिनों पता लगया उस तो बाद मैं जो कुछ कार सकती सी मैं मैं मैक्सिममम एफट किती है के बच्चे था ठीक ठाक इलाज हो जबे पुलिस इंवेस्टिकेशन कार रही है असी इन्वेस्टिकेशन दे विच पूरा साथ दे रहे हैं तो दे पुलिस का कहना है कि लड़की मुस्कान तीन दिन बाद स्कूल में ही मिली है उसका मैडिकल करवा रहे हैं जो भी रिपोर्ट आएगी उसके हिसाब से दोशी पर कारवाई की जाएगी लटकी मुस्कान गूम्वें होएगी एक चार दो यार उनिनों तरिकाल सानों मिली है स्पूल दे विचुएं तरिकाल कारवा रहे हैं जो मेडिकल रिपोर्ट आएगी अपना कारवी कर रहे हुँए लटकी ने कालश दस्या सी गा कि एसा मेरा इस मामले में क्या सचाई है इसका पता तो पुलिस की जांच के बाद ही लग सकेगा बुलेंट टीवी के लिए अमरिसर से हर्जीत करेवाल की रिपोर्ट झालेंट के बाद है झालेंट पुलिस करेवाल बुलिस के लिए ही जांच करेवाद है झालेंट बुलिस के लिएमाद आड़ाद है